तो फाइनली दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यूनिट सेकंड डिजाइन थिंकिंग की ठीक है यूनिट फर्स्ट का हम लोग और डिवीजन कर चुके है अपने लास्ट वीडियो लेक्चर के अंदर उसका लिंक आप लोगों डिस्क्रिप्शन बॉक्स मे से यह सorer artists creativity जींग करता है क्रीटिव ढोड़ा इंटियृ तो इतना बड़ा बड़ा आप लोग लिखते हो में लिखते हैं इस बूद साहिए मैंटेरी लिखा हो है एक सीधा समझ लो creative thinking मतलब होता है कि think outside the box मतलब think outside the box मतलब अपने limitation से बाहर सोचना और किसी भी तरीके की problem को solve करना यह क्या है creative problem solving टेखनिक के नाम से इसको वोग जान सकते हैं ठीक है तो कोई भी तरीके की problem किसी भी तरीके प्रॉब्लम आए उसको एफेक्टिव तरीके से सॉल्व करना यही तो हमारी क्रेटिव थिंकिंग होती है ना तो यहां पर देखो कि इस दा अबलिटी तो कम अप विथ यूनीक ओर इसनल फ्रेश एंड एफेक्टिव सॉल्यूशन संदब आपके पास में कैस कोई प्रॉब्लम है तो इसको इसको हम लोग जैसा की पात आया हो यहां पर एफेक्टिव प्रॉब्लम तरुबिंग सॉल्व कि नाम से व्यूं तो क्रेटिव एंग की तुक यहां। एक्जाम्पल देख लो जैसे कि अगर आपको एक डेस्टी डिस बनानीं कोई आपने लच सबस्क बर्गर बनाना है तो अब ऐगर आपको उसका मैंतस की पता कि घर वहा सवतार कि पहले किया आपको थी नहीं किया जाता एंus यहां पर एक तरीके का इसका real life example है कि यहां पर making the tasty dish at home when you don't know how to cook मतलब आपको पता नहीं किस तरीके से बनेगा बट आप वहां पर गए अपनी thinking को लगा रहे हो क्योंकि वहां पर आपको सोचना पड़ रहा है कि यहां पर से हम इसमें कितना डालेंगे यह क्या करेंगे न तो कौन से ingredients बढ़ेंगे तो इस तरीके से यह जो thinking होती इसी को हम लोग दोस्तों बोलते creative thinking मतलब अपनी creativity किसी में लगा दे हो ठीक है इसके और भी कुछ example है जैसे कि मान लोग कोई भी problem आपको देख रहे हैं तो उसको solve करने के ल तो यही होता है effective writing अच्छा सा लिख दिया किसी को अच्छा सा लिख भी दो है तो अपर भी इंप्रस हो जाता है तो यह भी क्या effective writing भी किसका पार्ट है आपर उसका यह example है creative thinking का ही अगर आप अच्छे से सोचे होगे तभी तो effective writing भी कर पाऊगे न open mindness कब होगी जब आपकी open mindness तभी होगी जब आप creative thinking होगे ठीक है तो यह सारी चीज़े है उसके बार में this way of thinking can help departments and organization be more productive तो इस तरीके से यह जो creative thinking होती है यह हमारी बहुत ही help करती department और organization को ज़्यादा ज़्यादा productive बनाने में इसका यहाँ पर सीधा से एक example लेलो कि creative का मतलब ही होता है कि ऐसा कु original होना चाहिए यूनीक होना चाहिए और beauty भी उसमें होनी चाहिए ऐसा नहीं कि कुछ भी rough idea है या फिर awkward लग रहा है ऐसा कुछ भी नहीं and utility मतलब कि customer जो हो जो भी consumer हो तो उसके नज़ों में उसकी utility भी जादा होनी चाहिए ठीक है तो यही इसी से हमारा जो बनता है वो creative thinking यह नहीं सारी चीजों का क्या होता है combination होता है ठीक अभी आंगे देखो यहाँ पर कुछ एक types दिये गए है जैसे कि analysis किसी चीज का analysis problem आ गई किसी चीज का analysis करना कोई भी तरीके का आपके पस में paragraph है ठीक है तो उसको analysis करना यह क्या है आपका creative thinking में आता है analysis करना open kindness open kindness का है जितने भी आपके पुराने जो भी आपने rules पढ़े होते हो सारी चीजों को एक side में रखते हो और एकदम पूरी नहीं तरीके से सोचने के लगते हो ठीक है तो keep put aside all the assumptions and look at things in a completely new way मतलब कि पूरा नहीं तरीके से सोचते हो इसी को हम लोग बोलते है open kindness इसका creative thinking का यह भी type ह ठीक है उसके पान में problem solving problem solving भी क्या creative thinking का ही एक पार्ट होता है उसके पान में देखो organization organization के अंदर क्या दोस्तों आता है let's see कि अगर आप कोई भी organization को चला देए ठीक हो आप को यह भी चारीके की organization को रन कराँ तो उसमें भी आपकी क्या लगती थिंकिंग ही तो लगती ही thinking से सब कुछ होता है अगर organization को चला दे हो बिना सोचे समझे तब पर भी वो क्या होगी वो company आपकी डूप जाएगी तो organization को चलाने भी में भी क्या है वो भी एक तरीके का type ही है creative thinking का उसके बाद में एक और भी देख लो हैं पर communication जैसे मैंने बता है कि communication भी क्या creative thinking जब तक आप अच्छा create नहीं करोगी कुछ सोचो के नहीं जब तक आप सोचो के नहीं तब तक वो आपकी मुह पे कैसे आगा ना जवान पर ही नहीं आएगा ठीक है अब types of creative thinking देख लो यहाँ पर तो यह कुछ एक types लिखे वोगट यहाँ से जो भी इसका flash होता है वो इस तरीके से इस direction में जाता है ना तो यही क्या होता है यही मतलब होता है divergent मतलब कि फैलना और convergent convergent मतलब क्या होता है एक जगे पर focus करना जैसे कि मानलों की जो भी सूर्य होता है sun होता है solar panel आप लोग ने देखा होगे ना जो cooker होता है पहले अभी चलता था अभी बी चलता है तो जो sunlight होती है वो उसके उपर आती है और फिर वो जो भी cooker होता है वहाँ पर से cook करने लगता है तो यहाँ पर सी क्या होता है देखो इस direction में आ रहा है और एक point पे रुख जा रहा है ठीक और यहाँ पर सी क्या चला है एक point से चला है आंगे तक बढ़ता है तो divergent thinking का मतलब क्या कि एक आपके पास में problem है एक छोटी सी problem है और उसको आप 10 तरीके से सोचे हो like इधर से भ आपकी जो भी design thinking है वो किस पर based होती है वो आपकी based होती ही divergent thinking के उपर जादा support करती है क्योंकि इसमें आपका क्या होता है एक problem के 10 solutions आपको मिलते हो और फिर 10 solutions में से आप उसका best alternative को choose करते हो और वहाई convergent thinking की बात करीजा है तो आपके पास में वहाँ confusion की state होती है आपके प years related आपको यहां भी पता है कि engineering भी कर सकते हैं हम B.Tech भी कर सकते हैं ठीक है B.Tech के अलावब B.BA भी कर सकते हैं B.Farma कर सकते हैं जानी क्या क्या कर सकतो ठीक है अपने 12th के बात में तो आप बहुत सारे options होते हैं उन सभी options में से 1 option पर आखर के रुख जाना ठीक है एक option के उपर क्क बनन सकता हूं मैं एक doctor भी बनना चाता हूं मैं एक doctor करनेके कराया मैं गाना भी अच्छा गाँ करनाता है गाया गालेता हो कर जितने भी solutions होते हैं वो आ करके किसी एक point पर दुख जाते हैं ठीक है तो यही होते ही divergent or convergent thinking यही सब कुछ लिखा हुआ है PDF का link जो है दोस्तों अगर आपको चाहिए तो WhatsApp आप कर दो वहीं से मिल जाएगा ठीक है सारी चीज़े divergent thinking conversion thinking यहाँ पर convergent thinking यहाँ पर सारी चीज़े लिखी हुई है ठीक है तो इहोब इतना भी समझ में आगया होगा अब यहाँ पर फाइनली हम लोग बात कर लेते हैं आप एक्सरसाइज इंडिजाइन थिंकिंग एक्सरसाइज की बात करा जाए तो यहाँ पर exercise कि बहुत सारी तरीक यहाँ बताया था है कि किसी बीटरीके की problem को solve करना है न a problem solving technique होती प्रबलम को solve करने ही क्या होता है design thinking न कोई भी problem होती उसकी तरीके कि आपके 10 तरीके experts बैचते हैं और solve करनी को सिस करते हैं that is design thinking का ही पार्ट होता है ठीक है अब इसकी exercise के अंदर कौन कौन सी चीज़ आती हैं बहुत सारी चीज़े हैं देखें आपर design thinking exercise help designer to understand the users and identity their challenges and needs ठीक है तो इसके बहुत सारे ways होते हैं एक तो आपका सबसे पहले क्या आता है brainstorming brainstorming मतलब आप क्या करते हो brainstorming करते हो like आप 10 तरीके के experts के साथ में बैठते हो या फिर आप अपनी meeting को बुलाते हो ठीक आप meeting करते हो लोगों के साथ में उसमें क्या करते हो एक problem को रहते हो इसके अलग-अलग solutions को देखने की कौसिस करते हो ठीक है आप brainstorming करने का या मतलब मानलो है कि आपने सवाल लिया ठीक है अब सवाल आपको नहीं आ तो वही क्या brainstorming है मतलब कि उस 사वा गिदा क्यों यह नीचे गिदा तो वो क्या कर दा था प्रेन स्टॉर्म कर दा था ठीक है इसका जो में गोल होता है वो यही होता है कि कम आउट फॉर्म दा अवर हैबिट बाउंड थिंकिंग मतलब कि ऐसा कुछ भी नहीं कि हृँच कोतो हैं तो कुछ भी सूच में की पैसे नहीं रखते हैं यही होता है brainstorming उसके बाद में यहाँ पर creative thinking आती है इसका second exercise होती ही creative thinking जैसे हम लोगों ने पढ़ी लिया कि creative thinking क्या होती है ability to come up with unique, original, fresh and effective solution इसको हम लोग creative problem solving technique के नाम से भी जानते हैं ठीक तो exercise में आपका कौन कौन से दो आ गया brainstorming आ गया, creative thinking आ गया इसके अलावे यहाँ पर formal creative thinking आ गया formal creative thinking कुछ नहीं होता यहाँ पर थोड़ा formal तरीके से सोचना ठीक है, formal का मतलब it is possible to think every think creatively all the time ठीक है, यह possible चीज है कि हमेशा आप हमेशा क्या करोगे हर समय यह formal way में सोचते रहोगे जैसे क्यों हुआऊजा हमेसा why or why not थो यही अगल आप इन दोनों question को आप पकड़ लोगे आप formal creative thinker बन जाओगे यह भी आपके exercise के अंदर आता है रहे हिपर आन देखो जो लोग इस तरीके से तूस्तेए why or why not वह क्या होते हमेसा natural problem solver होते ठीक है फिर अब आंगे देखो यहां पर क्या है कि 6 है इसकी एक और भी यहां पर next जो हमारी exercise है that is called 6 thinking hat technique छिए ठीक है वह एडवयट दीवोन ने दी ती और इसके अंदर किया होते है दोस्तों अलग अलग तरीके के लोगों को रख जाता है अलग तरीके की हैट पहना जाती है लोगों को अलग अलग color की और कुछ लोगों को प्प उनकर according जो भी color होता है उनके according उनको आक्ट करना होते, जैसे जो white hat पहनता है, ठीक है, उसको हमें साथ जो भी है, इतना भी ज्यादा ज्यादा डेटा हो सकता है, वो collect करना होता है, वहीं पर जो भी वेक्टि ब्लू हैट पहनता है, तो वो हमें साथ difficulties धुनता है, वो हमें साथ negative चीज दूनेगा, कि इसके में क्य चीज निगेटिव है न कोई भी problem है तो उसमें निगेटिव ही चीज़ों को धुझता है जो भी black hat पहनेगा वहीं पर जो blue hat पहनेगा वो क्या करेगा हमें सा जो भी manage करेगा चीज़ों को ठीक है और next step के बादे में discuss करेगा चलो ठीक है अब यह हो गया तो इसका next step क्या होगा महीं जो कोई भी red hat पहनेगा तो red hat क्या करेगा वो हमेंसा emotions के साथ में खेलेगा लाइक कि उसको हमेंसा emotional होना अच्छा लगेगा कि नहीं नहीं जैसे कि कोई भी problem है तो उसको emotional ही तरीके से देखेगा emotional कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता है ऐसा तो होगा तो फिर मतलब कि वो अपना emotions को वहाँ पर show करेगा बहुत जादा और फिर जो yellow color की hat पहनेगा वो क्या करेगा उसके benefits को बताएगा और यह चीज बताएगा कि कि कोई चीज काम क्यों कर सकते यह चीज बताएगा तो इस तरीके से आप 6 लोगों को आप क्या कर सकते हो अलग अलग तरीके की hat को पहना करके और उन सभी लोगों से उनका प्ले करने के लिए बोल सकते हो इससे क्या होगा आपको अपने की आपको पता चल जाएंगी अपनी कंपनी की तो अपने जो भी प्रॉब्लम हो उसकी उसके अलावा यहां पर हमारी जो जो हमारी आती है exercise that is called 5y analysis यह भी बहुत important है इसको हम लोग y analysis के नाम से भी जान सकते हैं तो 5y analysis जो होती है वो बार बार 5 बार y पूछने के उपर होती है जैसे कि अगर आपको कोई भी problem का root cause पसा करना है तो उसके लावा उसके लिए आप क्या करोगे 5 बार y पूछोगे 5 से वो 9 बार भी y जा सकते है ठीक है तो केवल ऐसा नहीं कि केवल 5 बार ही पूछना है जैसे मान लोग यहां पर चोटा से example लेते है जैसे कि अगर कोई भी है वो z cross उसने क्या किया signal को तोड़ दिया जो भी है वो उसने क्या किया जो भी traffic light हो उसने क्या किया उसको तोड़ा तो वो क्यों तोड़ा अगर आप उससे पूछो कि उसने क्यों तोड़ा तो वो यह बताएगा कि मैं लेट हो दा था क्यों कि वर्ग के लिए अब आप उससे फिर से पूछोगे क रही थे बताएगा कि क्योंकि मैं अशुबह जल्दी उठा था ठीक अब सूबह जल्दी उठे थे फिर यहां पर हो फोड़य पूछा गया क्यों कि अलारम clock broke मतलब कि जो alarm थी वो क्या हो गई थी वो मतलब कि छूट गई थी वो नहीं मिस हो गई थी अब क्यों मिस हो गई थी इसके वारे मैं बताओ फिर से वहाँ पर क्यों पूछा गया क्यों कि मैंने उसको रात में चेक नहीं किया था did not check if it worked तो महतलब कि वह काम नहीं करी थी उसमें यहां पर यह बता रहे कि काम नहीं करी थी और कर आदम क्योंकि क्योंकि यहां से लास्ट का का नहीं पूल गया था है जोब है तो जल्दी जाएगा वो क्या करेगा डालेक्ट रात में सूनने से पहले अपनी अलारम को करके पूछने से आपको क्या होगा उससे बेनीफिट के स्टार्ट करोगे फिर हाँ पर देखो यही कुछ एक हमारे पास में टेक्निक होती है जो हमारे पास में यही कुछ एक exercise होती है जो कि design thinking exercise के नाम से इसको जान सकते हैं पहला क्या है brainstorming then creative thinking former creative thinking इसके अलावा 16 thinking hats की technique हो गई 5-5 analysis हो गया इसके अलावा mind mapping भी होता है customer journey map भी होता है बहुत सारे अलग-अलग होते हैं ठीक तो इतना detail में भी नहीं जाना है अब यहां पर देखो कि design thinking workshop के बारे में discuss करते तो design thinking workshop क्या है अब देखो design thinking क्या होती हम लोगों ने पढ़ा कि किसी भी तरीकी problem को solve किया जाता है but design thinking workshop के अंदर क्या होते हैं अलग-अलग तरीके के लोग आते है experts होते हैं जैसे यहां पर आप फोटो में देख पार हो यह क्या करने किसी भी तरीकी के problem को क्या करता है sort out करने की कोसिस करने है तो यहां पर design thinking workshop is a creative problem solving session जिसमें से जो की principle पर based होता है design thinking के ठीक है और the activities of design thinking workshop organized according to the three phases इसके तीन phases यह है empathy, ideation and prototyping यहां पर हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या पढ़ा था लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि यह दिखा देता हूं जो design thinking का process होता है यहां पर design thinking के process में आपके five stages होते है empathy, define, किसी को empathize करना, define करना, ideate करना, problem को, problem के अलग अलग तरीके solutions के साथ में आना और solution को choose करके उसका prototype तैयार करना, prototype तैयार करने के बाद में उसको आप क्या करो के test करोगे यहां पर आपको जो सबसे second, यह वाला कट जाता है design thinking exercise में और यह वाला कट जाता है, आपके design thinking exercise में किया होता है empathize करते हो, आपके user को empathize करते हो, बहुत सारी solutions को दूहने के साथ में एक prototype को तैयार करते हो, that's it तो तीन तरीके के यहां पर आपके बनते हैं, यहां पर देखो prototype, ठीक है prototype होता है, sorry empathize करते हो, यह first stage होगे, यह second stage होगे ideate, और यहां पर third number क्या होगे, आपका prototype, तो यहां पर आपका होगे creativity आपके लगगे, ideate जब आपका देओ, तो वो होगे creativity, और यहां पर prototype उसका बना तो वो क्या हो गया, innovation ठीक है, तो यह आपके तीन तरीके के यहां पर design thinking workshop के अंदर हो गया, empathy, ideation and prototyping, ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा, ठीक है, अभी यहां पर देखो next है हमारा की goal of design thinking workshop, अब workshop को हम conduct क्यों कराते हैं, उसका goal क्या है, तो इसके बहुत सारे अलग-अलग goals ह हो सकते हैं, एक तो क्या है कि आपको desirable solution मिल जाता है, दूसरा क्या है कि to create user focused solution tool, मलग कि आपको जो भी user होता है, end user होता है, वो क्या चाहता है, उसके साब से आपको solution मिलता है, ठीक है, आपके risk जो होते है, वो reduce हो जाते है, अगर आप workshop करके किसी भी तरीके problem को identify करोगे, तो ठीक है, और क्या है कि teamwork को build होगी आपकी, ठीक है, everyone, सभी लोग involved होगे, तो उनको क्या लगेगा, कि मैं भी काम में सामिल हो, तो अपना best देंगे, and help to make employees open minded, और सभी लोग क्या होगे, इससे open minded होगे, तो इसके यहीं पर यह कुछ एक क्या है, दोस्तों, design thinking के goal है, design thinking workshop का हम तो goal यही होता है, कि उसके reduce risk करना, increase productivity करना, conclusion, main conclusion पर आना, solution, best effective solution provide करना, open minded होना, तो यहीं क्या होते है, goal होते है, design thinking workshop के, ठीक है, आप confused मत होगे, कोई भी problem होगे, तो प्लीज उसको comment box में बता दिया करो, या पूछ लिया करो, ठीक है, और वीडियो पसंद रहा है, तो उस से मुझे नुकसान होता है, तो यहाँ पर देखो क्या है, कि design thinking workshop के process क्या है, ठीक, process क्या है, तो process के अंदर आपका क्या होता है, यहाँ पर कुछ एक लिखे हुए है, process में आपको क्या करना रहता है, आपको सबसे बहले क्या होगा, planning आप करोगे, planning और preparation करोगे, जैसे आप location, objective, यह सारी चीजे कोई planning करोगे, कहां पर होना है, किस जगे पर होना है, किस time पर होना है, उसका agenda तरियार कोई कौन कौन से point discuss किये जाएंगे, फिर उसके बार में जब सबी लोग आ जाएंगे, meeting में तो फिर क्या करोगे, introduction करवा होगे, सबी लोगों का introduction करवा होगे, यह हम किस topic के उपर बात करने वाले है, उसके बाद warm-up करवा होगे, warm-up क्या होता है, एक तरीकी छोटी सी activity होती है, जैसे हम जिम में जाने से पहले थोड़ा सा warm-up करते हैं, यानि कि हमारी जो भी सारी काम करना स्टार्ट करते हैं, यानि जो भी हमारी body parts होते हैं, वो सारी काम करना स्टार्ट करते हैं, तो warm-up क्या होता है, कि इसी तरीकिस design thinking workshop में जो भी हमारे जो भी दिमाग होते हैं, वो हमारा काम करना स्टार्ट करते हैं, जैसे कि जो भी हम सोचते हैं, तो हम जैसे कोई भी meeting लेने जाते हैं, तो उसका क्या होता है, कि किसी का दिमाग आदा घर होता है किसी का दिमाग कहीं पर कोई accident हो गया उसके उपर होता है कोई भी incident हुआ रास्ते में किसी ने माज दिया या फिर किसी से लड़ाई होगी तो उसके उपर रख रहता है तो वाम-प फोकस हो जाएगा और सभी लोग क्या होंगे वो सभी लोग भूल जाएंगे अपने जो भी उनकी परसनल प्रॉब्लम होगी उसको भूल जाएंगे ठीक और अब लोग उसके उपर फोकस करेंगे फिर यहां पर देखो इंटोडेट इंट्रीज डिजाइन तिंकिंग को फिर इंट्रीज करवाए जाता है ठीक है कि आज हम लोग इस टॉपिक वब डिजाइन ठीकिंग करने वाले उसके बाद इंपथाइस रिजुजर उसके बाद में क्या होता है कि जो भी आपका यूजर होता उसको इंपथाइस किया जाता है कि अच्छा यह यह कर सकतो उस्की यह यह problem है उसके point of view से देखो तो यह problem है, उसके बाद में get more details about the problem, मतलब उसके जो भी problem होती है, बहुत ज़रे details से उसकी problems को देखा जाता है, फिर come up with ideas, बहुत सारे ideas होते हैं, solutions होते हैं, jitने possible solutions हो सकते हैं, वह भी आ सकते हैं, फिर उसके बाद में आप क्या करते हैं, उसका test कर तो फिर देन आप करते है उसके close the workshop ठीक तो यह होता है दोस्तों process होता है यह भी कई बार पूछा जाता है कि design thinking क्या होता है इसका workshop design thinking workshop को explain करो उसका process क्या होता है उसका goal क्या होता है ठीक तो इसारी शीर्यम लोग उन देख ली अब यहां पर देखो what do you understand by the analysis and synthesis analysis क्या होता है किसी तरीके की क्या होती है दूस्तों starting की कोई भी मतलब की कोई भी problem होती है तो कोई भी तरीके की design thinking start किससे होती problem से start होती है और end कहां पर होती है जब कोई उसका solution मिल जाते तो वही पर वह जो हमारी design thinking होती है वो खतम हो जाती है ठीक है तो the solution is completely different from the problem मतलब जो भी आपका problem होती है वो solution से total different होती है ना फिर यहाँ पर देखो completely different होती है तो analysis और synthesis की बीच में क्या difference है इस चीज़ को देखना तो यहाँ पर देखो आपका analysis और synthesis दोनों चीज़ ही मिलकर के ही बनती है अनलिसिस में आप क्या करते हो problem को बहुत सारे चीज़ों में तुकड़ों में तोड़ते हो बहुत सारे bigger concept को अलग-अलग segments में तोड़ते हो कि यह भी इसका solution हो सकता है यह भी इसका solution हो सकता है वहीं पर बात कर synthesis के तो synthesis में क्या करते हो आप एक पॉइंट पर आकर के रुख जाते हो और एक डारेक्ट एक जो भी आपका point होता है उसका final decision लेते हो कि हाँ यह होना है जिसे चोटा सा का मतलब कि उसमें कोई भी conflict की situation नहीं होती do not let the conflict मनलब कोई भी conflict की situation नहीं होती that is synthesis और analysis में क्या difference होता है यह भी है अब concept of facilitation, facilitation का concept क्या होता है तो facilitator क्या होता है एक सबसे पहले facilitation जो word है यह कहां से आया computer नहीं सुनांवा जयसे हमाराए school में teachers होते हैं वैसे इसHe facilitator होता है facilitator क्या करता है कि जितना भी जैसे की teachers होतों क्योंको पढ़ाते जाते हैं ठीक हमारी दाया हमारी opinion नहीं रहते है वह इसको भी facilitator होता है वह क्या करते हमसे question के answers पूचता है ठीक ए हमको भी जोल प्ले करने को बोलता है हमारी activities को भी देखता है हमसे question के answer पूछता है हमसे हमको ज्यादर ज्यादर speak मनले encourage करता है कि तुम भी बोलो और जो भी question होते है उसके answers करो ठीक इसके अलावा वो अपनी आप से कि किसी भी तरीके की जो भी जर्णी है उससे related कोई भी question पूछ सकता है कि आपका interview में किस तरीके experience यह सारी चीज़े होती तो यह facilitator का यह भी होता है तो concept of facilitator का मतलब यह होता है कि वो हमारी help करता है किसी ना किसी तरीके design thinker बनने में मतलब हमको बहुत creative thinking सोचने में इसके अलग-अलग steps है इसको मैंने अलग से मैंने अलग से design thinking तो four principle of design thinking दोस्तों यहां पर क्या है चार तरीके के four principle होता है design thinking के first है आपका human centric rule then हमारा आता है ambiguity, ambiguity rule, redesign rule and tangibility rules, human centric rule, principle का क्या मतलब होता है कौन से सिध्धान पर design thinking काम करता है देखो एक सबसे पहला जो इसका सिध्धान यह होता है वह यह होता है कि end user की problem को समझना उसको empathize करना ठीक है तो यह सी को हो रहा है new new features launch हो रहा है एक एक ना एक उसमें क्या आ रहे है नए-ना innovations आ रहे है कुछ ना कुछ उसमें नए features एड हो रहा है तो redesign मतलब कि जो भी आपके पास product उपलब है उसी को आप क्या करो redesign करो मतलब उसी में कोई-ना फीचर नए add-on कर दो फिर वही टैंजिबिलिटी रूल जो होता है यह सिद्धान थमको यह बताता है हमको प्रिंसिपल यह बताता है कि प्रोटो टाइप की help से आप क्या कर सकते हो सामने वाले को impress कर सकते हो और साथ में अपनी जो भी जिस भी चीज के भारे में आप बतार उसको अच्छे से बता सकते हो ठीक है तो प्रोटो टाइप बना करके आप अपनी जो भी आप जिस भी चीज को समझाना चाते हो इसको अच्छे से explain कर सकते हो तो यह हमारे four principle of design thinking then हमारा फिर आता में have a general idea of the problem बदो उसको problem का general idea पता होता है और उसके पास में जो time होता है significant amount of time उसका जो time होता है वो limited होता है ठीक है तो यही होती हमारी wicked problem ऐसी problem जो जल्दी नहीं solve होती है solve तो होती है बट उनको solve होने में थोड़ा सथ समय लगता है तो हम लोग wicked problem बोलते है ठीक है तो I hope दोस्तों यह सारी शीजी क्लियर हो गए होंगे second part हमारा second unit खतम हो चुका है ठीक है इसी के साथ में और I hope कि सारी शीजी क्लियर है next video में अगर आप बोलोगे तो third unit को भी कर करेंगे उसमें case studies वगयरा है हलागी मैंने इसके उपर अलग से separate video बना करके रखा हुए बट अगर watching this video thank you once again